तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के उर्दू फॉर बिगिनर यानी कि UFB का पार्ट 11 है, जिसमें हम लोग उर्दू में चार अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्द को लिखना और पढ़ना सीखेंगे। तो बिना देर किए आपके समय को भी इम्पोर्टेंट समझते हुए और मेरे समय को भी इम्पोर्टेंट समझते हुए और ज़्यादा बात ना करते हुए चलिए फटाफट वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप लोग ऑलरेडी दो और तीन अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्दों को उर्दू में लिखना और पढ़ना जानते हैं, क्योंकि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, तो ये आप लोगों के लिए और आसान होगा, है ना। तो देखिए मैं यहाँ पर लिख भी दी हूँ शब्दों को, ढेर सारे शब्द हैं। तो देखिए सबसे पहला शब्द है शराफत। शब्द को उर्दू में बोलते हैं लफ्ज़, ठीक है। तो पहला लफ्ज़ जो है वो है शराफत। इसको उर्दू में कैसे लिखेंगे और कैसे पढ़ेंगे? तो सबसे पहला अक्षर देखिए, इस लफ्ज़ में जो सबसे पहला अक्षर, अक्षर को उर्दू में हर्फ बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, एक्स्ट्रा नॉलेज है, ठीक है। तो पहला जो अक्षर है वो है श। श को उर्दू में क्या कहते हैं ये सोचिए। तो श को उर्दू में शीन कहते हैं, वो भी नहीं तो बड़ी शीन, ये ऊपर तीन ठो नुक्ता रहना चाहिए। ये हो गया शीन से श। अब अगला अक्षर है रा। तो सबसे पहले रा को उर्दू में क्या कहते हैं ये सोचिए। तो रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट रे लिख दीजिए। अब रे से तो रा हो गया, बट इसको रा बनाना है ना, तो रा बनाने के लिए क्या करते हैं, तो अलिफ जोड़ते हैं। तो धीरे से यहाँ पर अलिफ जोड़ दीजिए। तो रे में अलिफ जुड़कर रा हो गया, प्लस फ। फ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो फ को उर्दू में फे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट फे लिख दीजिए। फे से फ हो गया प्लस त, लास्ट वाला अक्षर क्या है त, तो त को उर्दू में ते, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए फटाफट। अब ये सबको जोड़ देंगे तो शराफत आसानी से लिखा जा सकता है। अब जोड़ेंगे कैसे, देखिए आप लोग जानते हैं हमेशा कि शीन का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो शीन का इतना ही पार्ट उठाइए। ये हो गया आप लोगों का शीन से श। अब इसी में रा जोड़ना है, ठीक है, यानी कि ये रे में अलिफ जोड़ना है, तो रे में अलिफ जुड़कर रा होगा ना, तो सबसे पहले इस शीन में रे जोड़िए, ये रे जो है ना इसको जोड़िए, यहीं पर जो है ना ये रे आकर ऐसे जुड़ जाएगा। तो देखिए सीन से श हो गया और रे से रा हो गया, शर हो गया। बट हमको शरा लिखना है ना, तब ना फत होगा, तो शरा, तो रा बनाने के लिए बस ये अलिफ ले जाकर चिपका देना है। तो सीन से श और रे में अलिफ जुड़कर रा। अब फत, फे और ते जोड़ देना है। तो देखिए फे का हमेशा इतना ही पार्ट उठाया जाता है, ये गोल वाला पार्ट, ये हो गया फे से फ, और इसी में ये जो ते है टोटल पूरा का पूरा ते यहाँ पर आप लोग लाकर जोड़ देंगे फे में। तो सिन से श हो गया, रे में अलिफ जुड़कर रा हो गया और फ में ता जुड़ गया, यानी कि फत, शराफत। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। इसी तरह लिखा जाएगा शराफत। अब कहीं भी इस तरह लिखा रहेगा तो आप आसानी से पढ़ पाएंगे ना कि हाँ ये शराफत लिखा है।
ठीक, आगे बढ़िए। तबारक, तबारक, तबारक में सबसे पहला अक्षर है त। त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए। प्लस ब, बा है ना, तो सबसे पहले सोचिए ब को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो यहाँ पर बे लिख दीजिए। प्लस बे से तो बा हो गया, बट इसको बा बनाना है ना, तबा है, तो बा बनाने के लिए बे में अलिफ जोड़ देंगे। प्लस र, र को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रे कहते हैं। प्लस रे हो गया, एक मिनट ये अच्छा से दे दूँ, हम्म। और क, लास्ट वाला अक्षर क्या है, लास्ट वाला हर्फ क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट काफ लिख दीजिए। तो अब देखिए अब ये सब जुड़ जाएंगे। सबसे पहले ते का आप लोग जानते हैं इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए ते से ये हो गया आप लोगों का त, ठीक। अब इसी में बा जोड़ना है, तो बे में अलिफ जुड़कर बा होगा ना, तो सबसे पहले इस ते में यानी कि त में ये ब जोड़िए। देखिए ये हो गया, बे का भी इतना ही पार्ट उठाएंगे, ये ते से त, ये वाला ते है यहाँ पर, तो ये ते से त और इसी में बे से ब हो गया। अब बा बनाना है ना, तो ये वाला जो अलिफ है इसी बे के पास लाकर ऐसे जोड़ देंगे। तो ये देखिए ते से त हो गया और बे में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, बा। तो त बा, अब लास्ट में रख जोड़ देना है। तो ये जो रे है, रे से रे से रा हो गया और काफ से क, ये दोनों को पास में लाकर चिपका देना है। तबारक, कितना आसान है। ते से त, बे में अलिफ जुड़कर बा, तबा, और रे से रा, काफ से क, रख, तबारक। ठीक है, आगे बढ़िए। भयानक, भयानक, तो भयानक में सबसे पहला अक्षर क्या है, भ। भ को उर्दू में क्या कहते हैं, किस तरह लिखते हैं, जिस तरह बी से ब और बी में एच जोड़कर बी एच से भ, इन द सेम वे उर्दू में बे से ब और बे में एच यानी कि हे जोड़कर बे एच से भ बनता है। ठीक है, और लिखा कैसे जाता है, बे में हे जुड़कर इस तरह भ जुड़ता है, मतलब इस तरह लिखा जाता है। ये हो गया भ प्लस या है। तो सबसे पहले सोचिए य को उर्दू में क्या कहते हैं, तो य को उर्दू में ये कहते हैं, और वो भी नहीं तो छोटी वाली ये, ठीक, ये हो गया ये, ऐसे छोटा सा रहता है और बड़ा वाला हांडी की तरह से बना देते हैं। तो ये हो गया आप लोगों का ये, बट ये से या हो गया, बट हम लोगों को या बनाना है ना, तो इसमें भी अलिफ जोड़ देंगे। प्लस न, न को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए, और काफ से क, तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए। ठीक है, अब सब जुड़कर लिखा जाएगा भयानक। अब जोड़िए कैसे जुड़ेंगे, ये जो भ है बिल्कुल इन द जिस तरह ये लिखा है ना, बिल्कुल उसी तरह हूबहू यहाँ पर लिख दीजिए। भ हो गया, ठीक, भ। अब हम लोगों को इसी में या जोड़ना है, भ या। देखिए एक चीज़ नोटिस कीजिए, सबसे पहले शीन से श हो रहा था और इसी में रा जोड़ दिया जा रहा था, यानी कि श रा, और लास्ट वाला इन दोनों को जोड़ा जा रहा था, फे से फ और ते से त, इन दोनों को एक साथ फत, इसमें भी रक, देख रहे हैं, और इन तीनों को एक साथ जोड़ा जा रहा था, सिन से श और रे में अलिफ जुड़कर रा, उसी तरह ते से त और बे में अलिफ जुड़कर बा, ठीक है, त बा श रा, और लास्ट में इन दोनों को जोड़ा जा रहा था, शराफत फिर तबारक। इन द सेम वे यहाँ पर सबसे पहले आप भ में या जोड़ेंगे, भया पहले बनाएंगे, उसके बाद इन दोनों को जोड़ेंगे नक को, ठीक है। तो सबसे पहले भया बनाइए, भ तो लिख दिए, अब या बनाएंगे। अब या जो है आप लोग जानते हैं, ये जो ये है अपना शक्ल चेंज करके कैसे रूप में आ जाती है, तो ऐसे रूप में आ जाती है। देखिए ये जो छोटी ये है, जब किसी दूसरे हर्फ में दूसरे अक्षर में जुड़ती है ना, तो ये ऐसा जो शक्ल है इसका, ये अपना शक्ल इस तरह नहीं रखती, अपना शक्ल अपना रूप ऐसे चेंज कर लेती है और इस तरह बन जाती है। तो अब यहाँ पर भी ये इस भ में जुड़ेगा तो ये वाला रूप ले लेगी ये, ये ठीक है। तो यहाँ पर भ में ये हो गया आप लोगों का ये से य, भ और ये से य, बट हम लोगों को या बनाना है ना, भया, तो इसी में क्या करेंगे, ये जो अलिफ है ये में अलिफ ऐसे ले जाकर जोड़ देंगे, तो भ और ये में अलिफ जुड़कर या, भया। अब लास्ट में नक जोड़ दीजिए इन दोनों को एक साथ, तो नून का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो नून का इतना ही पार्ट उठाइए जी, देखिए इतना उठ गया नून का, और उसके बाद से इसी में लास्ट में ले जाकर काफ पूरा का पूरा जोड़ देंगे। तो देखिए भ ये में अलिफ जुड़कर या और नून में काफ जुड़कर नक, यानी कि नौ में क जुड़कर नक, भयानक। देखिए कितना आसान है लिखना। आगे बढ़िए, भयानक इस तरह लिखा जाता है, आप लोग देख लीजिए, कहीं पर भी ऐसा लिखा हो तो आप लोग समझिएगा कि हाँ भयानक लिखा है, तबारक लिखा है, शराफत लिखा है, ठीक। आगे बढ़िए, करामत। करामत में सबसे पहला अक्षर है क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट लिखिए, प्लस रा है, तो सबसे पहले सोचिए कि रा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रा को उर्दू में रे कहते हैं। रे से तो रा हो गया, बट रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसके बाद से माँ है, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट मीम लिख दीजिए। और उसके बाद से है लास्ट वाला अक्षर, लास्ट वाला हर्फ, वो है ता। ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, ते से ता हो गया। अब सबको जोड़ दीजिए। आप लोग हमेशा जानते हैं कि काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो काफ से इतना पार्ट उठाकर क बना दिए। और सबसे पहले इसी काफ में ये रा जोड़ना है, ठीक है। देखिए भ में या जोड़ रहे थे तो भया हो जा रहा था और लास्ट में नक जोड़ रहे थे। त में बा जोड़ रहे थे और लास्ट में रख जोड़ दे रहे थे, त बा रख।
शीन में यानी कि श में रा जोड़ रहे थे तो पहले श रा बना रहे थे, लास्ट में फत जोड़ रहे थे। उसी तरह यहाँ पर काफ में सबसे पहले रा जोड़ेंगे, करा बनाएंगे, उसके बाद इन दोनों को जोड़ेंगे मत। ठीक है, तो सबसे पहले करा बनाइए। इस काफ में ये तो हो गया काफ, अब इसी में रे रा जोड़ना है तो सबसे पहले ये जो रे है इसको लाकर यहाँ पर ऐसे जोड़ दीजिए। तो देखिए ये हो गया आप लोग का काफ से क, और इसी में ये जो रे है आकर ऐसे जुड़ गई, तो काफ से क और रे से रा, ये तो कर हो गया, बट हमको करा बनाना है ना, करामत, तो रा में कन्वर्ट करने के लिए जो अलिफ है इसको ले जाकर यहाँ पर चिपका देंगे। तो देखिए काफ से क और रे में अलिफ जुड़कर ये हो गया क रा। ठीक, काफ से क और रे में अलिफ जुड़कर रा, करा। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए मत को। मीम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है तो मीम का इतना ही पार्ट उठाइए और इसी में ये ते है ये पूरा का पूरा ते लिख दीजिए। तो ये देखिए काफ से क, रे में अलिफ जुड़कर रा और मीम में ते जुड़कर मत, यानी कि करामत, करामत। ठीक, आगे बढ़िए शफाअत, शफाअत। तो देखिए इसको कैसे लिखेंगे, शीन से श, तो यहाँ पर शीन लिख दीजिए, बड़ी शीन है, तलाबे श है तो तलाबे श को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं। तो यहाँ पर शीन से श हो गया, प्लस फ़ा है, तो फ़ा सबसे पहले सोचिए कि फ़ा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो फ़ा को उर्दू में फ़े कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट फ़े लिख दीजिए। फ़े से तो फ़ा हो गया, बट इसको आ में कन्वर्ट करने यानी कि फ़ा से फ़ा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, तो अलिफ जोड़ दिए प्लस अ। अ को उर्दू में अलिफ भी कहते हैं और एन भी कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग एन का यूज़ करेंगे, ये वाला एन। ठीक है, प्लस त, त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए। अब देखिए सभी जुड़ जाएंगे। सबसे पहले ये जो शीन है, शीन में फ़ा जुड़कर यानी कि श में फ़ा जुड़कर शफा बनाइए सबसे पहले। तो शीन का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना ही पार्ट उठा दीजिए। ये हो गया शीन से श। अब इसी में पहले फ़ा जोड़ना है, तो कैसे जोड़ेंगे, ये जो फ़ा है इसका इतना ही पार्ट, गोल वाला पार्ट ही उठाया जाता है, तो यहाँ पर गोल वाला पार्ट ला दीजिए। तो सिन से श हो गया, फे से फ़ हो गया, बट हमको फ़ा बनाना है ना, यानी कि अलिफ जोड़ना पड़ेगा, तो यहीं पर लाकर अलिफ जोड़ दीजिए। तो शीन से श, फे में अलिफ जोड़कर फ़ा, और अब इन दोनों को जोड़ दीजिए अत को। तो एन का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो एन का इतना पार्ट उठा दीजिए और इसी में ये जो ते है लाकर ऐसे जोड़ दीजिए। तो सिन से श, फे में अलिफ जोड़कर फ़ा, शफा, और एन से अ और इसी में त यानी कि ते जुड़ गया है तो अत, शफाअत, शफाअत। ठीक, आगे बढ़िए, नालायक।
नालायक में सबसे पहला अक्षर क्या है? ना। अब देखिए ये ऐसे, ये ऐसा शब्द है जिसके पहले वाले अक्षर में भी आ की मात्रा है और दूसरे वाले अक्षर में भी आ की मात्रा है। देखिए ये सब जो जितने भी शब्द थे इसमें पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा नहीं थी, दूसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा थी, ठीक है। दूसरे वाले अक्षर में हम लोग अलिफ जोड़ रहे थे। देखिए इसमें देखिए नालायक में ना में भी आ की मात्रा है और ला में भी आ की मात्रा है, दोनों अक्षर में आ की मात्रा है। तो इसको देखिए कैसे लिखेंगे। सबसे पहले नौ को उर्दू में क्या कहते हैं ये सोचिए, तो नून कहते हैं, तो फटाफट नून लिख दीजिए। नून से नौ हो गया, बट इसको ना बनाना है ना, क्योंकि ना है, ना लायक है, ठीक है। तो ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ये हो गया ना। और लाम ला है तो लॉ को उर्दू में लाम कहते हैं, तो यहाँ पर लाम से ला हो गया, बट लॉ से लाम से तो ला हो गया, ला बनाने के लिए इसमें भी अलिफ जोड़ेंगे तो ये हो गया। अब या, या को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ये कहते हैं, तो इस तरह लिख दीजिए छोटी ये, और उसके बाद से क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, ठीक। अब ये सभी जुड़ जाएंगे। अब देखिए कैसे जुड़ेंगे। ये जो नून है, नून का इतना ही पार्ट उठाया जाता है। सबसे पहले नून में अलिफ जुड़कर ना बनाइए, तो देखिए ये नून से ना हो गया, इतना ही पार्ट उठाएंगे, नून से ना हो गया, और इसी में ये अलिफ जोड़ देंगे तो नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया। अब ला, लाम में अलिफ जुड़कर ला बनाइए, तो लाम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो लाम का इतना ही पार्ट उठा लीजिए। ये लाम से ला हो गया, देख रहे हैं इतना ही पार्ट उठाया गया है, तो लाम से ला, बट हम लोगों को ला बनाना है ना, ना और ला, तब ना यक होगा। तो देखिए नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया, अब लाम में अलिफ जोड़िए, यहीं पर अलिफ जुड़ जाएगा, तो लाम में अलिफ जुड़कर ला हो गया। अब ये जो य ये है, मैं आप लोगों को अभी बताई यहाँ पर भी कि ये जो ये है अपना शकल चेंज कर कर ऐसे रूप ले लेती है, ऐसे, ठीक। तो यहाँ पर भी ये जो ये है यही काम करेगी, अपना शकल चेंज करेगी और ऐसे ये, ये से यह हो गया, ठीक है, ऐसा रूप ले लेगी, ठीक। तो ये हो गया ये से यह। अब इसी में काफ में, ए, इसी में लास्ट में काफ जोड़ना है ना, तब ना यक होगा, ना ला यक, तो काफ तो जोड़ना पड़ेगा, यानी कि क, तो क को पूरा का पूरा ऐसे लाकर जोड़ दीजिए। तो ये, ये जो है ये से य हो गया और इसी में काफ जुड़ गया तो यक हो गया। तो नून में अलिफ जुड़कर ना, लाम में अलिफ जुड़कर ला, नाला, और ये से य और काफ जुड़ गया इसी में यक, तो ना ला और यक, नालायक, ठीक है। आगे बढ़िए, हजामत। हजामत में सबसे पहला अक्षर है ह। ह को उर्दू में क्या कहते हैं, तो हे कहते हैं, तो यहाँ पर हे लिख दीजिए। प्लस जा है, जा को उर्दू में जौ, तो सबसे पहले सोचिए कि जौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो जौ को उर्दू में जीम कहते हैं, तो यहाँ पर जीम से तो जा हो गया, बट जा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। और म, म को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट मीम लिख दीजिए। और ता, ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लगा दीजिए आराम से। अब सभी जुड़ जाएंगे।
कैसे जुड़ेंगे मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ कि ये जो ये हे है अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लेती है और नहीं तो ऐसे रूप ले लेती है। तो यहाँ पर ये जो हे है ये ऐसा रूप ले लेगी, ये वाला, ठीक है। अब देखिए कैसे ये जुड़ेगी, मैं आप लोग को समझाती हूँ। ये जो हे है अब ऐसे रूप ले ली, हे से ह हो गया, ठीक है, अपना शकल चेंज कर हे से ह हो गया। अब इसी में जा जुड़ेगा, ह और इसी में जा। जिस तरह यहाँ पर भ या त बा श रा पहले जोड़ रहे थे ना, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर ह में सबसे पहले जा जोड़ेंगे। तो सबसे पहले जीम जोड़िए, इसी ह में ये जो जीम है इसका इतना ही पार्ट ले जाकर जोड़ देना है। ये जो हे से ह हुआ है इसी में ही जिम का इतना ही पार्ट, ध्यान दीजिए कैसे जुड़ेगा। ये हे से ह हो गया ना, अब इसी में ये जिम का इतना ही पार्ट जाकर जुड़ेगा। देखिए ऐसे और ऐसे, देख रहे हैं, ये हे से तो ह हो गया और इसी में जिम का इतना पार्ट आकर ऐसे जुड़ गया, ठीक। तो जिम से जा हो गया, बट इसको जा बनाना है ना, हजा है, तो इसी में अलिफ ऐसे जोड़ देंगे, जिम में अलिफ जोड़ देंगे ऐसे, ठीक है। तो ये हे से हा हो गया और इसी में जिम से जा, जिम में अलिफ जुड़कर जा हो गया, ठीक है। और उसके बाद से हजा तो हो गया, बट मत, अब इन दोनों को जोड़िए तब ना हजामत होगा। तो ये मीम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो मीम का इतना ही पार्ट उठाइए और इसी में लास्ट में ले जाकर ते यानी कि त जोड़ दीजिए। तो देखिए हे से ह हो गया और जिम में अलिफ जुड़कर जा हो गया, हजा हो गया, और मीम में ते जुड़कर मत, तो ह जिम में अलिफ जुड़कर जा, हजा और मत, हजामत, ठीक है। आगे बढ़िए, नज़ाकत। नज़ाकत में सबसे पहला अक्षर क्या है? ना। ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो नून फटाफट लिखिए। अब अगला अक्षर है ज़ा। ज़ को उर्दू में सबसे पहले सोचिए क्या कहते हैं, तो ज़ को उर्दू में ज़े कहते हैं। ये नीचे बिंदु वाला ज़ है, तो ज़ को उर्दू में ज़े हो गया। ज़े से तो ज़ा हो गया, बट इसको जा बनाना है ना, ज़ा, तो अलिफ जोड़ देंगे, तो ये हो गया ज़ा प्लस क। क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए, प्लस त। त को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए। अब देखिए सब कैसे जुड़ेंगे। सबसे पहले नून में ज़ा जुड़कर यानी कि न में ज़ा जुड़कर नज़ा बनाइए। देखिए नून का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो यहाँ पर नून का उतना ही पार्ट उठा लीजिए। ये हो गया आप लोगों का नून से न। अब इसी में आप लोगों को ज़ा जोड़ना है, तो सबसे पहले इस नून में ये ज़े जोड़िए। इस नून में ये जो ज़े है यहीं पर आकर ऐसे जुड़ जाएगा। तो देखिए ये नून से तो ना हो गया और इसी में ये ज़े जुड़ गया। ये ऊपर वाला नुक्ता मैं दी हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ये ज़े से ज़ा हो गया।
अब इसको ज़ा बनाना है ना, तो बस लास्ट ये जो अलिफ है इसको ले जाकर यहाँ पर चिपका देना है, ठीक है। तो नून से ना और ज़े में अलिफ जुड़कर ज़ा हो गया, नज़ा हो गया। अब उसके बाद से इन दोनों को जोड़ दीजिए कथ को, तो काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए। काफ से क हो गया और इसी में ते ले जाकर यानी कि त जोड़ दीजिए, तो कथ। नून से ना, जे में अलिफ जुड़कर ज़ा और काफ में ते जुड़कर कत, तो न ज़ा कत, नज़ाकत। आगे बढ़िए बगावत। तो सबसे पहला अक्षर क्या है? ब। ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए बे। बे से तो ब हो गया। अब गा, गा है तो गा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो गाफ कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर गाफ लिख दीजिए। गाफ से तो गा हो गया, बट गा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसी तरह व है, व को उर्दू में वाव कहते हैं, तो वाव लिख दीजिए, प्लस त है, त को उर्दू में ते कहते हैं। अब सबको जोड़िए। सबसे पहले ब में ये गा जोड़कर बगा बनाइए, यानी कि बे में गा गा जोड़कर बगा बनाइए, तब वत लिखिएगा, तब बगावत होगा। तो सबसे पहले बे का इतना पार्ट उठाइए, देखिए बे का इतना पार्ट उठ गया, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, बे का इतना पार्ट उठ गया, बे से ब हो गया। अब इसी में आप लोग को गा जोड़ना है, तो सबसे पहले इस गाफ को जोड़िए, ठीक है। तो देखिए गाफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, आप लोग जानते हैं। तो देखिए ये हो गया आप लोगों का। अब ये जो सीधा वाला पार्ट है ना, अब यहाँ पर गोल हो जाएगा ऐसे, ठीक है, कुछ चेंजिंग नहीं हुआ है। बे से ब इतना ही पार्ट उठाया गया है, ब और इसी में गा जोड़ना था, तो सबसे पहले हम लोग ग जोड़े, तो ग का इतना पार्ट उठाया जाता है। तो देखिए इतना ही पार्ट उठाया गया है, बस ये सीधा वाला जो पार्ट है बस इसको गोल कर दिया गया है, ठीक है। अब ये ब में तो ग जुड़ गया, बट हम लोग को गा जोड़ना है ना, गा बगावत है, ठीक है। तो इसी में गाफ में ये जो निकला है ना, इसी में ले जाकर ये जो अलिफ है ये ऐसे जोड़ देंगे, तो बे से ब और गाफ में अलिफ जुड़कर गा हो गया। ये है आप लोगों का गाफ और इसी में ये अलिफ जुड़ गया तो गा। अब वत को जोड़ दीजिए, वाव को लाकर यहाँ पर चिपका दीजिए और ते को भी लास्ट में ले जाकर चिपका दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया बे से ब, गाफ में अलिफ जुड़कर गा और वाव में ते जुड़ गया है तो वत, बगावत, बगावत, ठीक है। देखिए कितना आसान है। एक चीज़ आप लोग ध्यान दे रहे हैं कि जितना भी लास्ट वाला अक्षर है वो पूरा का पूरा लिखा गया है। शराफत में लास्ट वाला जो ते है वो पूरा का पूरा लिखा गया है, तबारक में लास्ट वाला जो क है वो पूरा का पूरा है, इसमें भी लास्ट वाला क, त, त पूरा का पूरा लिखाया है, ठीक है। आगे बढ़िए सदाकत। सदाकत में सबसे पहला अक्षर क्या है? स। स को उर्दू में स्वाद कहते हैं, सीन भी कहते हैं, बट यहाँ पर स्वाद यूज़ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर स्वाद लिखिए, तो ये हो गया स्वाद से स। अब दा है, तो सबसे पहले सोचिए द को उर्दू में क्या कहते हैं, तो दाल कहते हैं, तो दाल से द हो गया, बट दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे ही। उसके बाद से क है, क को उर्दू में क्या कहते हैं, देखिए यहाँ पर ना ये वाला क रहेगा, अब नीचे बिंदु वाला क, ठीक है, सदाकत, ठीक है।
सदाकत, हाँ सद, नीचे बिंदु वाला का रहेगा, ठीक। क के जब नीचे बिंदु रहता है उसको कहते हैं काफ। यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब नॉर्मल क रहता है, मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, तो इसको इस तरह उर्दू में काफ लिखते हैं, लेकिन जब क के नीचे बिंदु आ जाएगा तो इसको ये वाला काफ यूज़ करते हैं इसके लिए, ठीक। तो ये वाला काफ का हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो ये देखिए काफ से क हो गया और उसके बाद से अगला अक्षर क्या है, अगला अक्षर है त। तो त को उर्दू में क्या कहते हैं सोचिए, तो त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते जोड़ दीजिए, ते से त हो गया, ठीक। अब सबको जोड़िए। सबसे पहले स्वाद में दा जोड़ दा जोड़कर आप लोग क्या बनाएंगे, सदा बनाएंगे, उसके बाद कत जोड़ेंगे, ठीक, तब ना होगा सदाकत। तो सबसे पहले स्वाद में दाल जोड़िए, यानी कि स्व में दा, दा जोड़िए, ठीक है। तो देखिए स्वाद का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, आप लोगों को मालूम होना चाहिए, स्वाद का इतना ही पार्ट। तो ये देखिए स्वाद का इतना ही पार्ट मैं उठा दी, देखिए फिर से बता दे रही हूँ, इतना ही पार्ट उठाया जाता है तो उतना ही पार्ट मैं उठाई हूँ, ठीक है। स्वाद से स हो गया। अब इसमें आप लोगों को दा जोड़ना है, तो सबसे पहले इस दाल को जोड़िए। देखिए ये जो दाल है ना, यही ये स्वाद का इतना जो निकला है, आप बोल सकते हैं कोना निकला है, इसी में ये दाल ले जाकर जोड़ेंगे ऐसे, ठीक है। तो स्वाद से स और इसी में दाल यानी कि द जुड़ गया, बट हम लोगों को दा बनाना है ना, दा जोड़ना है, तो इसी दाल के पास ये अलिफ आकर चिपक जाएगा, तो दाल में अलिफ जुड़कर दा हो जाएगा। तो देखिए स्वाद से सा हो गया, इसी में दाल जुड़ गया है, और दाल में हम लोग को दा, दाल थोड़ा ना जोड़ना है, दा थोड़ा ना जोड़ना है, दा जोड़ना है, तो दाल में हम लोग अलिफ जोड़ दिए हैं। तो स्वाद से स और दाल में अलिफ जुड़कर दा हो गया, और उसके बाद से कत। अब इन दोनों को जोड़ दे दीजिए। इन दोनों को जोड़ना तो आसान है, काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो ये देखिए काफ का इतना ही पार्ट उठा दिए और ते से त, तो कत। देखिए स्वाद से स और दाल में अलिफ जुड़कर दा और काफ में ते जोड़कर कत, सदाकत, ठीक। आगे बढ़िए, झमाझम। झमाझम लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले सोचिए कि झ को उर्दू में क्या कहते हैं, झ को उर्दू में क्या कहते हैं। जिस तरह जे से ज और जे में एच जोड़कर जे एच से झ, इन द सेम वे उर्दू में जीम से ज और जिम में एच जोड़कर यानी कि हे जोड़कर जिम में ही हे जोड़कर झ होता है। तो यहाँ पर झ इस तरह लिखा जाता है, देखिए इस तरह, ठीक। तो ये हो गया झ प्लस माँ है, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम से माँ हो गया, माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए। उसके बाद फिर झ है तो फिर से यहाँ पर झ लिखिए, ठीक है, झ हो गया। फिर माँ है तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो ये हो गया आप लोग का मीम। अब सबको जोड़ दीजिए। सबसे पहले झ में माँ जोड़कर झमा बनाइए। तो झ का जी जिस तरह लिखा गया है ना बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर लिख देंगे आप लोग, हु बहू जिस तरह लिखा गया है वहाँ पर इन द सेम वे यहाँ पर भी उसी तरह लिख देंगे। तो ये हो गया झ। और उसके बाद से इसी में आप लोगों को माँ जोड़ना है। तो कैसे जोड़ेंगे भाई, देखिए झ का ये जो निकला है ये कोना, इसी में ये मीम का जो है ना इतना पार्ट ले जाकर जोड़ देंगे। तो देखिए ये हो गया आप लोगों का मीम, देख रहे हैं इतना ही पार्ट ऐसे जुड़ा है। तो झ हो गया और इसी में म जुड़ गया। बट हम लोगों को माँ जोड़ना है ना, तो माँ बनाने के लिए इसी मीम में अलिफ जोड़ देंगे। तो देखिए झ और मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया। और फिर अब इन दोनों को जोड़िए झम, ये तो झमा हो गया। अब लास्ट में झम जोड़ देना है। तो झम बनाने के लिए जो झ है इसको हू बहू बिल्कुल जिस तरह वहाँ पर लिखा है इन द सेम वे यहाँ पर भी लिखेंगे, हू बहू जिस तरह यहाँ पर लिखा है उसी तरह यहाँ पर लिख दिए झ। अब इसी में ये जो मीम है, मीम को पूरा का पूरा लिख देना है। देखिए ऐसे, ठीक है, जिस तरह यहाँ पर मीम बना है बिल्कुल जिस तरह बना है उसी तरह लिख देना है आप लोगों को। तो झम हो गया। तो झ और मीम में अलिफ जुड़कर माँ, झमा, और फिर झ और इसी में माँ जुड़ गया है तो झम, झमा झम। ठीक है, आगे बढ़िए क्षमा छम। जिस तरह झमाझम लिखे थे उसी तरह क्षमाछम लिखेंगे, बस झ की जगह क्या आ जाएगा, छ आ जाएगा। और छ को किस तरह लिखते हैं उर्दू में, जिस तरह सी एच से च और सी एच में एक और एच जोड़ देते हैं, यानी कि सी डबल एच से छ, इन द सेम वे उर्दू में चे से च और चे में एच यानी कि हे जोड़कर छ बनाते हैं। और लिखा कैसे जाता है, तो देखिए ऐसे लिखा जाता है। तो ये हो गया आप लोगों का छ और माँ है, तो पहले मीम से माँ होता है तो मीम से माँ लिख दीजिए और इसको माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए। फिर छ है तो यहाँ पर फिर से छ लिख दीजिए और फिर म है तो मीम यहाँ पर लिख दीजिए। क्षमा छम आसानी से लिखा जाएगा। अब देखिए कैसे, छ जिस तरह लिखा है उसी तरह यहाँ पर आप लोग लिख देंगे, छ हो गया। अब इसी में माँ जोड़ेंगे, क्षमा पहले बनाएंगे उसके बाद छम जोड़ेंगे। इस तरह यहाँ पर सबसे पहले झमा बनाए थे और झम जोड़े थे, उसी तरह यहाँ पर सबसे पहले क्षमा बनाइए। तो देखिए ये छ हो गया। अब इसी में जिस तरह यहाँ पर झ में मीम लाकर जोड़े थे, मीम का गोल वाला पार्ट, उसी तरह यहाँ पर छ में ये जो मीम का इतना गोल वाला बिंदु वाला पार्ट है यहाँ पर लाकर ऐसे जोड़ देंगे। तो छ में ये म जुड़ गया, बट हम लोगों को माँ जोड़ना है ना, माँ बनाना है, तो इसी मीम में अलिफ जोड़ देंगे, जिस तरह यहाँ पर मीम में अलिफ जोड़े थे। तो छ और मीम में अलिफ जोड़कर माँ और फिर छम, ये इन दोनों को जोड़ देना है। तो इन दोनों को जोड़ने के लिए जिस तरह छ बनाए उसी तरह बनाइए। तो बिल्कुल जिस तरह यहाँ पर छ बनाए हू बहू बना दी मैं यहाँ पर छ, और ये जो मीम है इसको पूरा का पूरा यहाँ पर लाकर ऐसे जोड़ देना है। देखिए छ और मीम में अलिफ जोड़कर माँ, क्षमा और छ प्लस माँ छम, तो छ माँ छम, क्षमा छम। ठीक है, आगे बढ़िए वकालत। वकालत के यहाँ पर काफ के नीचे बिंदु रहेगा, मैं आप लोगों को बता दूं काफ के नीचे बिंदु रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहले व है, पहला अक्षर व, तो सबसे पहले सोचिए कि व को उर्दू में क्या कहते हैं, तो व को उर्दू में वाव कहते हैं, वाव से व हो गया, प्लस का है, तो का, का को उर्दू में क्या कहते हैं? देखिए ध्यान से, नीचे बिंदु वाला क है तो इसको उर्दू में काफ कहते हैं। तो यहाँ पर काफ लिखिए, काफ से क प्लस का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ठीक। ल है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं तो लाम लिख दीजिए, प्लस त, त को उर्दू में ते कहते हैं तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, ठीक है। अब सब जुड़ जाएंगे। सबसे पहले व में का जुड़कर वका बनाइए, फिर लत बनाइएगा, ठीक। तो सबसे पहले ये वाव जिस तरह है ना हूबहू उसी तरह यहाँ पर भी आप लोगों को लिख देना है। वाव से व हो गया, अब इसी में का जोड़ना है तो काफ में अलिफ जोड़कर का बना दीजिए। देखिए काफ का इतना ही गोल वाला पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए काफ का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, काफ से का हो गया, बट इसको का बनाना है तो अलिफ जोड़ देंगे, तो काफ में अलिफ जोड़कर का हो गया। वाव से व और काफ में अलिफ जोड़कर का, वका और प्लस लत, इन दोनों को जोड़ दीजिए। लाम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, उठा लिए, और इसी में ये जो ते है इसको लाकर ऐसे जोड़ देना है। तो व का, काफ में अलिफ जोड़कर का और लाम में त जुड़ गया है यानी कि ते जुड़ गया है तो लत, व कालत, वकालत, ठीक। उसके बाद से लास्ट में है टार्जन, ठीक, इसमें भी चार अक्षर है ना, ट र ज न, ठीक, टार्जन। तो सबसे पहला अक्षर क्या है? टा। टा को उर्दू में सबसे पहले सोचिए क्या कहते हैं, तो टे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट टे लिखिए। टे से तो टा हो गया, बट टा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस रा। रा को उर्दू में क्या कहते हैं? रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। और ज है, ज के नीचे बिंदु रहेगा, यहाँ पर लिखना भूल गई बिंदु, बट कोई दिक्कत नहीं है। ज को उर्दू में जे कहते हैं, तो यहाँ पर जे लिख दीजिए प्लस न। न को उर्दू में क्या कहते हैं? तो न को उर्दू में नून कहते हैं, ठीक है। अब सभी जुड़ जाएंगे। सबसे पहले टे में अलिफ जुड़कर टा बनाइए। टे है, टे का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए टे का इतना ही पार्ट उठा दीजिए, तो ये हो गया टे से टा। ये जो ऊपर वाला है बी की तरह बनाते हैं हम लोग, ऐसे बड़ा बी जिस तरह आप लोग बनाते हैं ना, उसी तरह यहाँ पर छोटा सा ऐसे बी बना देना है, ठीक। तो टे से टा हो गया। अब टा बनाने के लिए इसी में क्या जोड़ देंगे? अलिफ जोड़ेंगे, तो टे में अलिफ जोड़कर क्या हो गया? टा हो गया। अब र यानी कि रे ले जाकर चिपका देना है। सबसे पहले टे में अलिफ जोड़कर टा बना दिए ना, अब र जो है इसी में ले जाकर चिपका दीजिए, तो टार हो गया। अब जन, इन दोनों को चिपका दीजिए, जे से ज और नून से न, बस ले ले जाकर चिपका चिपका देना है, जोड़ना नहीं है, मिलाना नहीं है, ठीक है। तो टे में अलिफ जोड़कर टा हो गया, रे से रा और जे में नून जोड़कर जन, तो टार जन, टारजन कितना आसानी से लिखा गया। अब आगे बढ़िए, देखिए अगला शब्द है ताजमहल, और इस ताजमहल में पांच अक्षर है। देखिए एक है त पहला अक्षर, उसके बाद से ज दूसरा अक्षर, म तीसरा अक्षर, ह चौथा अक्षर और ल पांच अक्षर, यानी कि टोटल इसमें पांच अक्षर है। और वो भी नहीं तो इसमें जो सबसे पहला अक्षर है उसमें आ की मात्रा है, ता में आ की मात्रा है, उसके बाद किसी में भी आ की मात्रा नहीं है। तो ये पांच अक्षर वाले शब्द भी मैं लिख दी हूँ, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे देखिए ज़रा, इसको भी समझ लीजिए।
सबसे पहले ता है तो सबसे पहले सोचिए कि ता को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ते कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट ते लिख दीजिए। ताजमहल लिखना बहुत ही सिंपल है, मैं आप लोगों को बता रही हूँ। देखिए ते से ता हो गया, प्लस इसको ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसके बाद ज है, ज को उर्दू में जीम कहते हैं, तो फटाफट जिम लिख दीजिए। प्लस म है, म को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम लिख दीजिए। ह है, ह को उर्दू में हे कहते हैं, तो हे लिख दीजिए। प्लस ल है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब ये सभी जुड़ जाएंगे। कैसे जुड़ेंगे? सबसे पहले ते में अलिफ जुड़कर ता बनाइए, तो ते का इतना ही पार्ट उठाया जाता है ना, तो ते का इतना पार्ट उठा लीजिए। ते से तो ता हो गया। अब इसी में अलिफ जुड़कर ता बनाइए। देखिए अलिफ जोड़ दिए तो ता हो गया, ते में अलिफ जुड़कर ता हो गया। अब जौ जो है ये जीम ले जाकर पास में चिपका दीजिए। तो सबसे पहले ताज बनाया जाता है, ते में अलिफ जुड़कर ता हो गया और जिम से जौ, तो जौ ले जाकर चिपका दीजिए, ताज हो गया। अब उसके बाद से इन दोनों, इन तीनों को जोड़कर महल बनाइए। ठीक है, तो महल कैसे होगा? सबसे पहले मीम का इतना ही पार्ट उठाइए, ताज तो हो गया। अब मीम का इतना पार्ट उठाकर ये हो गया मीम से म, और ये जो ह है मैं आप लोग को बताई हूँ, शकल चेंज करके अपना शकल ऐसे बना लेता है, तो यहाँ पर भी वो ऐसे ही करेगा। ठीक, देखिए जिस तरह यहाँ पर अपना शकल चेंज कर ऐसे बनाए, बिल्कुल हूबहू यहाँ पर भी अपना शकल चेंज करके यहाँ पर हे जो है ऐसे शकल बना लेगा। ठीक, तो ये हो गया मीम से माँ और हे से हा। अब लास्ट में ये जो लाम है ले जाकर यहाँ पर ऐसे चिपका देना है। ठीक, तो ते में अलिफ जुड़कर ता, जिम से ज, ताज, मीम से माँ और इसी में हे जुड़ गया है ह और लाम से ला, म ह ल, महल, ताजमहल। ठीक, आगे बढ़िए राजमहल। जिस तरह ताजमहल लिखे थे उसी तरह राजमहल लिखेंगे, बस ता के जगह रा आ जाएगा। तो रा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो रे कहते हैं। अब इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ज को उर्दू में जिम कहते हैं, प्लस म को उर्दू में मीम कहते हैं, ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस लाम को उर्दू में ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब इसको राजमहल बनाइए। ते में अलिफ जुड़कर जिस तरह ता बना रहे थे उसी तरह रे में अलिफ जुड़कर रा बनाइए। तो रे में अलिफ जोड़ दीजिए, रा हो गया, और ले जाकर जिम यानी कि ज चिपका दीजिए। तो देखिए रे में अलिफ जुड़कर रा और जिम से ज, राज हो गया, ये राज लिखा गया। अब महल तीनों को जोड़ देना है, ये जो महल है म ह ल महल, इन तीनों को जोड़ देना है। तो यहाँ पर जिस तरह महल जोड़े थे उसी तरह यहाँ पर भी जोड़ देंगे। मीम का इतना पार्ट उठाएंगे, उठा लिए, और ये जो हे है अपना शकल चेंज करके ऐसे बना लेगी, तो यहाँ पर भी आकर ये जो हे है ऐसे अपना शकल चेंज कर लेगी। मीम से म, हे से ह और लाम जो है ऐसे लास्ट में जाकर चिपक जाएगा। तो म ह ल महल, राज महल। ठीक, आगे बढ़िए माला माल। इसमें चार अक्षर है, इसमें पांच अक्षर नहीं है। एक है म, एक है ल, एक है म, एक है ल, चार ही अक्षर है। ठीक, तो इसको कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले देखिए ये ऐसा शब्द है जिसमें माँ, ये तीनों अक्षर में आ की मात्रा है, माँ में भी आ की मात्रा है, ला में भी आ की मात्रा है, फिर माँ में आ की मात्रा है, यानी कि शुरुआत में तीनों अक्षर में आ की मात्रा है। तो इसको कैसे लिखेंगे? सबसे पहले माँ को सोचिए क्या कहते हैं उर्दू में, मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट मीम से माँ हो गया, बट माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ला है तो ला को उर्दू में लाम कहते हैं, इसको ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। माँ है तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, माँ बनाने के लिए फिर से अलिफ जोड़ेंगे। और ला है तो ला को उर्दू में लाम कहते हैं। अब सब जुड़कर आसानी से मालामाल लिखा जा सकता है। देखिए कैसे, सबसे पहले मीम में अलिफ जुड़कर माँ बनाइए। आप लोग जानते हैं मीम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो मीम का इतना ही पार्ट उठा दीजिए, तो मीम से माँ हो गया, इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो माँ हो गया। अब माँ तो हो गया, अब ला लिखना है आप लोगों को, लाम में अलिफ जोड़कर ला बनाइए, तो ये हो गया आप लोगों का लाम का इतना पार्ट, ठीक है, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया, माँ ला प्लस फिर माल लिखना है आप लोगों को, तो फिर से मीम में अलिफ जोड़िए, तो मीम में फिर से आप अलिफ जोड़ दीजिए, तो माँ, मीम में अलिफ जोड़कर माँ हो गया, लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया, माला हो गया, फिर मीम में अलिफ जोड़कर माँ, और ये जो लाम है ला, इसको ले जाकर चिपका देना है, तो माँ ला मा ला, माला माल, ठीक है। आगे बढ़िए, लाजवाब। लाजवाब में सबसे पहला अक्षर क्या है? देखिए इसमें ये ऐसा शब्द है जिसके शुरुआत वाले पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा है और फिर तीसरे वाले अक्षर की में आ की मात्रा है। ला में आ की मात्रा है, उसके बाद वा में आ की मात्रा है, उसके बाद किसी भी अक्षर में आ की मात्रा नहीं है। कैसे लिखेंगे? ला को उर्दू में लाम कहते हैं तो लिख दीजिए लाम से ला, बट इसको ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ज है, ज को उर्दू में जीम कहते हैं, ठीक, प्लस वा, वा है तो सबसे पहले वा को उर्दू में वाव कहते हैं, फिर इसको वा बनाने के लिए अलिफ जोड़िए। ब, ब को उर्दू में बे कहते हैं, ठीक। अब फटाफट कीजिए आप लोग। लाम में अलिफ जोड़कर सबसे पहले ला बनाइए, तो लाम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, उठा लिए इतना पार्ट, लाम से ला हो गया, ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, ये हो गया ला। अब ज है, इसी में ज में वा जोड़कर जवा बनाएंगे और फिर लास्ट में ब जोड़ देंगे तो जवाब हो जाएगा। सबसे पहले जिम का इतना पार्ट उठाइए, जिम से तो ज हो गया, अब वा इसमें जोड़ना है, ये जो वा है यहीं पर पूरा का पूरा वाव यहाँ पर आकर ऐसे जुड़ जाएगा, तो जिम में यानी कि ज में वा जुड़ गया, बट हम लोग को वा लिखना है ना, जवाब, ठीक है, तो वा बनाने के लिए अलिफ ले जाकर यहाँ पर चिपका देंगे, तो जिम से ज, इसी में वाब में अलिफ जुड़कर वा हो गया और लास्ट में बे जो है ले जाकर चिपका देंगे, तो लाम में अलिफ जुड़कर ला हो गया, जिम से ज, वाब में अलिफ जुड़कर वा और बे से ब, ला ज वा ब, लाजवाब, ठीक है। आगे बढ़िए, दास्तान। दास्तान में देखिए यहाँ पर आधा स है, इसको कैसे लिखेंगे ये भी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। सबसे पहले दा, दा को उर्दू में क्या कहते हैं, दाल कहते हैं, तो दाल लिखिए, दाल से दा हो गया, बट दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। आधा स है तो यहाँ पर जो है ना आधा स पूरा सीन पूरा सौ को उर्दू में क्या कहते हैं? ये वाला सीन, ठीक है ना, पूरा सौ को उर्दू में ये सीन कहते हैं। बट यहाँ पर आधा सौ है, ये वाला आधा सौ, तो यहाँ पर भी सीन क्या हो जाएगा? आधा हो जाएगा ऐसे। बस ये जो गोल वाला चांद वाला पार्ट है वो नहीं बनेगा। जिस तरह यहाँ पर सौ आधा हो जा रहा था, बस इतना ही लिखा जा रहा था, तो उसी तरह यहाँ पर भी आधा सौ लिखने के लिए सीन आधा हो जाएगा, ये गोल वाला पार्ट नहीं बनेगा, बस इतना ही लिखाएगा। तो देखिए सीन से सौ हो गया, दाल में अलिफ जुड़ कर दा और सीन से मतलब आधा सीन से सौ, ठीक है। और उसके बाद से आगे बढ़िए, ता है तो ता को उर्दू में क्या कहते हैं? ते कहते हैं, तो ते लिख दीजिए। ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस नौ को उर्दू में नून कहते हैं। अब सब जुड़ जाएंगे। दाल में अलिफ जुड़कर दा बनाइए, दा हो गया, दाल में अलिफ जुड़कर दा हो गया। उसके बाद से ये जो सीन है आधा सौ, सीन को बिल्कुल उसी तरह लिखना है जिस तरह लिखा गया है, सीन से सौ दास। उसके बाद से ये जो ते में अलिफ जोड़कर ता बनाना है ना, ये जो ते है इतना ही पार्ट आकर ये इसी सीन में ऐसे जुड़ जाएगा। देख रहे हैं ये जो सीन था ऐसे तीन ठो ये कोनी निकला था ना, तीन ठो आप बोल सकते हैं नोक निकला था, तो तीन ठो तो नोक निकल गया, यहाँ पर सीन हो गया। अब इसी में ते जो है आकर इतना पार्ट ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का ते से त, और इसी में ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे, ठीक है। तो दाल में अलिफ जुड़कर दा, सीन से सौ, दास, और ते में अलिफ जुड़कर ता हो गया, और लास्ट में नून ले जाकर चिपका दीजिए, तो नून से ना, दा और आधा सौ, ता और ना, दास्तान, ठीक है। आगे बढ़िए, शानदार। शानदार में सबसे पहला अक्षर क्या है? शाह है। शाह को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं, तलाबे शाह है इसीलिए आप लोग बड़ी शीन लिख रहे हैं। अगर छोटी वाला छोटी वाली सौ रहती है इस तरह तो उसको ये वाला सीन लिखते, ठीक है। तो यहाँ पर तलाबे शाह है तो शीन से शाह हो गया, बट शाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसके बाद से नौ है तो नौ को उर्दू में नून कहते हैं। फिर दा है, दा को उर्दू में दाल कहते हैं, दल दाल से तो दा हो, दा हो गया, बट दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे और रे से रा, ठीक। अब देखिए शानदार कितना आसानी से लिखाएगा। सीन से शाह होता है तो सबसे पहले शीन में अलिफ जुड़कर शाह बनाइए। सीन का इतना ही पार्ट उठाया जाता है तो उठा लीजिए। सीन से तो शाह हो गया, बट इसमें अलिफ जोड़ दीजिए तो ये शीन में अलिफ जुड़कर शाह हो गया। अब ये जो नून है, नून का इतना ही पार्ट उठाइए, ठीक है, नून का इतना ही पार्ट उठा लिए। और उसके बाद से ये जो दाल है इसी नून में ले जाकर ऐसे लगा देंगे, चिपका देंगे, तो नून में ये दाल चिपक गया। और फिर दाल से तो दा हो गया, बट हम लोग को दा बनाना है ना, तो दाल में अलिफ जोड़ दीजिए। तो शीन में अलिफ जोड़कर शाह, नून से ना शान, और दाल में अलिफ जोड़कर दा, और लास्ट में रे ले जाकर चिपका दीजिए, तो रे से रा दार, तो शान प्लस दार शानदार। या फिर आप इस तरह से भी लिख सकते हैं अगर आप चाहें तो, शीन में अलिफ जुड़कर शाह हो गया और नून से न ले जाकर चिपका दीजिए, शान हो गया, और उसके बाद से दाल में अलिफ जुड़कर दा और रे से रा, शानदार, इस तरह भी लिखा जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़िए, बागबान।
बाग, सबसे पहला अक्षर क्या है? बा। बा बा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो बे कहते हैं, तो बे यहाँ पर लिख दीजिए, बट इसको बा बनाना है तो अलिफ जोड़ेंगे। और उसके बाद से अगला अक्षर है ग। ग को उर्दू में गाफ कहते हैं तो गाफ लिखिए, प्लस बा है तो बा को उर्दू में बे कहते हैं, बा बनाने के लिए फिर से अलिफ जोड़ेंगे। और नून है लास्ट वाला अक्षर, तो नू यानी कि ना है तो नून यहाँ पर लिख देंगे। ठीक, सबसे पहले बागबान लिखने के लिए बे में अलिफ जोड़कर बा बनाइए, फिर गाफ चिपका दीजिएगा तो बाग हो जाएगा। उसके बाद से बे में अलिफ जोड़कर बा और फिर नून चिपका दीजिएगा तो बान हो जाएगा। सबसे पहले बाग बनाइए फिर बान बनाइएगा। तो बाग बनाने के लिए बे में अलिफ जोड़िए, तो ये हो गया आप लोगों का बे, और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो बे में अलिफ जोड़कर बा हो गया और गाफ ले जाकर ऐसे चिपका देना है। जिस तरह हूबहू गाफ लिखा है यहाँ पर उसी तरह यहाँ पर आप लोग को लिख देना है। तो बाग हो गया। और फिर अब आप लोग को बान लिखना है, तो बे में अलिफ जुड़कर फिर फिर क्या कीजिए, बान बनाइए, तो बे में अलिफ जुड़कर बा हो गया और नून यहाँ पर लास्ट में ले जाकर चिपका दीजिए। तो बे में अलिफ जुड़कर बा और गाफ से गा बाग, और बे में अलिफ जुड़कर बा और नून से ना बान, तो बाग बान बागबान। ठीक, आगे बढ़िए जानकार। जानकार में सबसे पहला अक्षर क्या है? जा है। जा को उर्दू में क्या कहते हैं? जिम कहते हैं, तो यहाँ पर जिम लिख दीजिए। जा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ना है, ना को उर्दू में नून कहते हैं, प्लस का है, क को उर्दू में काफ कहते हैं, और काफ से तो का हो गया, का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, रा लास्ट वाला अक्षर है तो रा को उर्दू में रे कहते हैं। अब देखिए सबसे पहले जिम में अलिफ जोड़कर जा और नून से ना, जान बनाइए फिर कार बनाइएगा, जानकार होगा। ठीक, तो सबसे पहले जिम में अलिफ जोड़कर जा बनाइए। देखिए जिम हो गया और अलिफ जुड़ गया तो जा हो गया और नून से ना जान हो गया। और उसके बाद से काफ में अलिफ जोड़कर का बनाइए, तो काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो काफ का देखिए ये जो सीधा वाला पार्ट है बस ये गोल हो गया है। काफ में अलिफ जोड़कर ये जो है अलिफ जोड़ दी मैं, काफ से ये का हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दी का और रे से रा, तो जान प्लस कार जानकार। या फिर आप इस तरह भी लिख सकते हैं, जिम में अलिफ जोड़कर जा हो गया ना, नून का इतना ही पार्ट उठाइए, ठीक, और ये जो काफ है काफ का इतना पार्ट उठाइए, ठीक, ये काफ से का हो गया और का बनाने के लिए इसी में अलिफ जोड़ दीजिए और रे से रा हो जाएगा। तो जिम में अलिफ जोड़कर जा और नून से ना जान, और काफ में अलिफ जोड़कर का और रे से रा कार, तो जानकार। इस तरह भी लिखा जा सकता है। आप पूरा नू भी लिख सकते हैं या फिर आप इस तरह नू काफ में जोड़ सकते हैं। ठीक, आगे बढ़िए सरकार। सरकार में सबसे पहला अक्षर सौ, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं तो सीन लिखिए। र, र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस का है, का, क को उर्दू में का क्या कहते हैं, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, र है, र को उर्दू में रे कहते हैं। ठीक, तो सीन से स। जिस तरह ये सीन है ना, बस इसका इतना ही पार्ट उठा लेना है आप लोगों को। तो इतना पार्ट उठा लिए, सीन से स हो गया। अब इसी में सीन में र जोड़कर सबसे पहले सर बनाइएगा, उसके बाद काफ में अलिफ जोड़कर का और रे से र बनाइए, कार। सबसे पहले सर जोड़िए, उसके बाद कार जोड़िएगा, तब सरकार होगा। तो ये सीन का इतना पार्ट उठा लिए, सीन से स हो गया और इसी में ये जो रे है ऐसे जोड़ देना है। तो सीन में रे जुड़कर सर हो गया। अब काफ में अलिफ जुड़कर का बनाइए, काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, बस ये सीधा वाला पार्ट है, यहाँ पर गोल हो जाएगा। ठीक, ये हो गया आप लोगों का काफ और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो काफ में अलिफ जोड़कर का और लास्ट में रे, रे ले जाकर चिपका दीजिए। तो सिन में रे जुड़कर सर और काफ में अलिफ जुड़कर का और रे से रा, कार। तो सर प्लस कार, सरकार। देखिए सरकार इस तरह लिखा जाता है। आगे बढ़िए कमरान। कमरान में सबसे पहला अक्षर क है, क को उर्दू में काफ कहते हैं, लिख दीजिए। म को उर्दू में मीम कहते हैं, प्लस रा है, रा को उर्दू में रे कहते हैं, रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस न है, न को उर्दू में नून कहते हैं। ठीक है, अब देखिए कमरान बनाने के लिए सबसे पहले काफ और मीम को जोड़कर कम बना दीजिए, उसके बाद रान बनाइएगा। ठीक है, काफ का इतना पार्ट उठाइए, उठा लिया और इसी में मीम जोड़ दीजिए। तो काफ में मीम जोड़कर कम हो गया। अब रान जोड़ना है तो पहले रे जोड़िए, इसी मीम, ये जो मीम है ना, मीम का ये बिंदु वाला पार्ट, इसी में ऐसे रे जोड़ दीजिए, ये वाला रे। ठीक है, अब रे से तो रा हो गया, बट हम लोग को रा लिखना है ना, कमरा, तो रे में अलिफ जोड़ दीजिए, ये रे में अलिफ जुड़ गया। ठीक है, और लास्ट में नून यानी कि ल, न ले जाकर चिपका दीजिए। तो देखिए काफ, काफ यानी कि क में म जुड़कर कम हो गया, रे में अलिफ जुड़कर रा और नून से न, तो कम रा न, कमरान। ठीक, आगे बढ़िए तलवार। तलवार में सबसे पहला अक्षर क्या है, त। त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिखिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, प्लस वा, वा को उर्दू में वाव कहते हैं, वा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे और रे से रा। अब देखिए कैसे जुड़ेगा सब। सबसे पहले ते में लाम जोड़कर तल बनाइए, तो ते का इतना ही पार्ट उठाइए, ठीक, और इसी में लाम का जो है ना ये वाला पार्ट उठा दीजिए। ठीक, ते से त और इसी में ये लाम जुड़ गया, लाम से ल। अब वार लिखना है, सबसे पहले तल तो लिख दिया, अब वार इसी में जोड़ देना है। तो देखिए वाव जो है ना ये पूरा का पूरा इसी लाम में आकर ऐसे जुड़ जाएगा। तो ते से त, लाम से ल, वाव से वा हो गया, बट वाह बनाना है तो अलिफ ये ले जाकर चिपका देंगे। तो ते से त, लाम से ल, तल हो गया। अब वाव में अलिफ जुड़कर वाह हो गया, तलवा हो गया। अब बस लास्ट में ये जो रे है ले जाकर ऐसे चिपका देना है। तो तल, ते में लाम जुड़कर तल हो गया, वाव में अलिफ जुड़कर वाह, रे से र, तल प्लस वाह प्लस र, तलवार। ठीक, आगे बढ़िए रमज़ान। ठीक है ना, तो रमज़ान में सबसे पहला अक्षर क्या है, र। र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस म, म को उर्दू में मीम कहते हैं, प्लस ज़ा है, ज़ा को उर्दू में ज़्वाद कहते हैं, ठीक। और ज़्वाद से तो ज़ा हो गया, बट इसको ज़ा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे और नून से ना, ठीक। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब ये आसानी से रमज़ान लिखा जा सकता है। देखिए सबसे पहले रे से र लिखिए, रे से र लिख दिए और मीम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो ये देखिए मीम का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, ठीक है। तो रे से रा, मीम से हो गया रम, उसके बाद से ज़ा, ज़ा आप लोगों को लिखना है। तो ये जो ज़्वाद का इतना वाला पार्ट है ना, बस इतना ही वाला पार्ट, वही वाला उठाना है। तो देखिए इतना ही वाला पार्ट में उठा दी, तो रे से रा और मीम से रम हो गया और ज़्वाद का सिर्फ इतना ही पार्ट में उठाई हूँ, देख रहे हैं सिर्फ इतना ही पार्ट में उठाई हूँ। ज़्वाद से ज़ा हो गया, बट ज़ा लिखना है ना, रमज़ा है, तो ज़ा ज़्वाद में अलिफ जोड़ने के लिए ये अलिफ जोड़ दीजिए, तो ज़्वाद में अलिफ जुड़कर ज़ा हो गया, ठीक है। और उसके बाद से नून से ना, लास्ट में ले जाकर पूरा का पूरा नून चिपका दीजिए। तो रे में मीम जुड़कर रम हो गया, ज़्वाद में अलिफ जुड़कर ज़ा और नून से ना, रमज़ान। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। अब कहीं पर भी रमज़ान लिखा रहेगा, आप आसानी से पढ़ पाएंगे कि नहीं कि हाँ ये रमज़ान लिखा है। आगे बढ़िए, भगवान भी लिख दी हूँ मैं यहाँ पर। भगवान को कैसे लिखेंगे उर्दू में, तो भ, सबसे पहला क्या है अक्षर भ। भ को उर्दू में किस किस तरह लिखते हैं, मैं आप लोग को शुरू में ही बताई थी, जिस तरह, हाँ यहाँ पर बताई हूँ। भयानक में सबसे पहला अक्षर क्या था, भ, तो इस तरह भ लिखते हैं। तो ये हो गया भे से इस तरह भ, इस तरह भ लिखते हैं। तो ये हो गया भ प्लस ग है, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर गाफ लिख दीजिए। प्लस वाह है, तो वाह को उर्दू में क्या कहते हैं, वाव कहते हैं। वाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ना है, ना को उर्दू में नून कहते हैं, ठीक। अब सभी जुड़ जाएंगे। सबसे पहले भ में ग जोड़िए, भग बनाइए, फिर वान बनाइएगा, ठीक। तो भ जिस तरह लिखा गया है हूबहू यहाँ पर भ लिख दीजिए, ठीक। और इसी ये जो गाफ है ना, गाफ का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, गाफ का सिर्फ ये इतना ही पार्ट उठा लिए, ठीक। भ और इसी में गाफ आकर ऐसे जुड़ गया, गाफ का इतना ही पार्ट, ठीक है। भ ग। अब वान आप लोगों को जोड़ना है, तो सबसे पहले इसी गाफ में वा वा को जोड़ दीजिए, ठीक है। और वा को वा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए। तो देखिए भा भ से भ में गाफ जुड़कर तो भग हो गया, और वा में अलिफ जुड़कर वाह हो गया, भगवा हो गया। अब लास्ट में नून ले जाकर आप लोग को चिपका देना है, तो भग प्लस वाह में अलिफ जुड़कर वाह, नून से ना वान, भग वा ना, भगवान, ठीक। आगे बढ़िए पड़ताल। पड़ताल में सबसे पहला अक्षर क्या है, प। प को उर्दू में पे कहते हैं। उसके बाद से ड़ है, ड़ को उर्दू में ड़े कहते हैं। जिस तरह आप बी बनाते हैं ना, बड़ा वाला बी, उसी तरह यहाँ पर छोटा वाला बी बना देना है, ठीक है। तो ड़े से ड़ हो गया, प्लस त है, त को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ते कहते हैं। ते से ता हो गया, बट इसको ता बनाने के लिए क्या करेंगे, अलिफ जोड़ेंगे, जोड़ दिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब देखिए कैसे जुड़ेंगे, सबसे पहले पे में ड़े जुड़कर पढ़ बनाइए, मैंने पढ़ प में ड़ जुड़कर पढ़ बनाइए। प का इतना ही पार्ट उठाइए, ये देखिए प हो गया और इसी में ड़ जोड़ दीजिए पढ़। अब ताल बस लास्ट में मिला दीजिए। ते में अलिफ जोड़कर ता बनाइए, ये हो गया आप लोगों का ते और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ता। पे में ड़े जोड़कर पढ़ हो गया, ते में अलिफ जोड़कर ता हो गया, लास्ट में लाम यानी कि ल ले जाकर चिपका देना है तो ल, तो पढ़ प्लस ता प्लस ल, पड़ताल। ठीक, आगे बढ़िए, हड़ताल। जिस तरह पड़ताल लिखे थे उसी तरह हड़ताल लिखेंगे, बस प की जगह ह आ जाएगा। ह को उर्दू में क्या कहते हैं, हे कहते हैं तो लिख दीजिए। ड़ को उर्दू में ड़े कहते हैं, ता है तो त को उर्दू में ते कहते हैं, ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब देखिए जिस तरह प में ड़ जोड़कर पढ़ बना रहे थे उसी तरह यहाँ पर ह में ड़ जोड़कर हड़ बनाइए। ठीक है, तो ये देखिए ह अपना शकल चेंज कर कर मैं आप लोगों को बताई हूँ, ऐसे शकल में आ जाता है। तो यहाँ पर ये जो ह है ये अपना शकल चेंज करेगी और ये वाले शकल में आ जाएगी। हे से ह हो गया। अब इसी में ये जो ड़े है ऐसे आकर चिपक जाएगा। तो देखिए ह में ड़ जुड़कर हड़ हो गया, कितना आसानी से ह में ड़ जुड़कर हड़ हो गया। अब ताल बस जिस तरह यहाँ पर ते में जुड़कर ता और लाम से ला बनाए थे ताल, उसी तरह यहाँ पर भी ताल बना देंगे। देखिए ये हो गया आप लोगों का ते और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ता हो गया और लाम से ला। तो ह में ड़ जुड़कर हड़, ते में अलिफ जुड़कर ता और लाम से ला, हड़ प्लस ता प्लस ला, हड़ताल। देखिए कितना आसानी से आप लोग लिख पाए। ये था आप लोगों का चार अक्षर से बने आ मात्रा वाले शब्द। इस तरह के शब्द अगर आप लोग को कहीं पर भी लिखा हुआ दिखाई दे उर्दू में तो आप आसानी से उसको पढ़ सकते हैं, या फिर अगर कहीं हिंदी में लिखा है उसको आसानी से आप उर्दू में लिख सकते हैं, आसानी से पढ़ सकते हैं। ठीक है, चार अक्षर में सभी तरह के शब्दों को मैं लिखना बता दी, जिसके दूसरे वाले अक्षर में भी आ की मात्रा थी, कुछ ऐसे शब्द थे जिसके पहले और दूसरे दोनों अक्षर में आ की मात्रा थी, कुछ ऐसे शब्द थे जिसके पहले और तीस, तीसरे अक्षर में आ की मात्रा थी, और कुछ ऐसे शब्द थे जिसके सिर्फ शुरुआत में आ की मात्रा थी, पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा थी। ठीक, तो सभी तरह के चार अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्दों को हम लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीख गए। आई थिंक आप लोगों को मैं जो कुछ भी समझाई वो समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक और शेयर वगैरह कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।